आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें Reliance Power के बारे में, क्या चल रहा है इस स्टॉक में, इसका फंडामेंटल वैल्यूएशन क्या है और डेब्ट की क्या पोजीशन है अभी कंपनी में, और अचानक टेक्निकल लेवल पर ये इतना उछाल क्यों चल रहा है इस स्टॉक में, इस सब का विश्लेषण करेंगे और साथ में हम देखेंगे कि आगे की क्या संभावनाएं हो सकती हैं Reliance Power के स्टॉक में। आइए चलकर शुरू करते हैं। पहले आज का मॉनिटर देखें कि क्या स्क्रीन कह रही है। आज का स्टॉक एनएसई पर चार रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। वॉल्यूम शॉकर है, दो करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड हुए हैं और ये परसेंटेज वाइज छह प्रतिशत के आसपास ऊपर चढ़ा हुआ है। तो काफी अच्छा स्टॉक है। टेक्निकल दृष्टि से देखा जाए, अगर इसका 52 वीक 52 हाई और लो देखा जाए तो एक रुपया इसका लो है और पांच रुपया इसका हाई है, तो इंचिंग टुवर्ड्स हायर एंड कह सकते हैं इसको। डिलीवरी वॉल्यूम 44% है, वो भी काफी अच्छा है। तो जो खरीद रहे हैं स्ट्रॉन्ग हैंड खरीद रहे हैं लॉन्ग टर्म के बेसिस पर। तो आप क्या कर सकते हैं इसमें, पहले हम फंडामेंटल वैल्यूएशन देखते हैं और उसके बाद में हम देखेंगे कि क्या सलाह रहेगी। अब अगर हम सबसे पहले इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो स्मॉल कैप कंपनी है, एक हजार करोड़ की कंपनी है, एक का मार्केट लॉट है और चाहें तो आप सिर्फ एक शेयर ही खरीद सकते हैं, पर क्योंकि छोटा प्राइस है तो आप काफी क्वांटिटी इसकी खरीद सकते हैं। अब अगर हम आगे बात करें इसकी सेल्स फिगर की, तो जून का डाटा हमारे पास अवेलेबल है। जून में थोड़ी सी सेल्स बढ़ गई है इसकी, 1700 करोड़ से 1900 करोड़ के आसपास इंक्रीज होके आई है। और वहीं पे अगर हम देखें एक्सपेंडिचर, तो एक्सपेंडिचर भी उन्होंने काफी कंट्रोल किया है पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में। मार्च का क्वार्टर थोड़ा सीजनली ज्यादा क्वार्टर होता है क्योंकि ईयर एंड होता है, फाइनेंशियल ईयर एंड, पर अगर ऑन एवरेज अगर पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में देखें तो थोड़ी सी इंक्रीज होके आई है। तो एक्सपेंडिचर रिलेटिवली बात किया जाए 1300 के आसपास इनका एवरेज है और 1380 के आसपास इसका एक्सपेंडिचर आया है। पर क्योंकि सेल्स इंक्रीज हो गई है ऑन एवरेज तो वो अच्छा पैरामीटर है। इन्होंने टैक्स भी पे किया है इस बार, और इंटरेस्ट जो इनकी एक one of the challenging factor है वो थोड़ा ज्यादा है। करीब आप ये समझिए कि अगर इनके ऑपरेशन से अर्निंग हो रही है 750 करोड़ की और इंटरेस्ट इनको 660 करोड़ का देना पड़ रहा है, तो वो थोड़ा सा एक दिक्कत वाली बात है, जिसकी वजह से इन लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है मेंटेन करने के लिए प्रॉफिट को। तो कंपनी को डेफिनेटली कुछ ना कुछ डेप्ट का करना पड़ेगा, शायद डेप्ट को इक्विटी में कन्वर्ट करें या फिर डेप्ट को लो इंटरेस्ट रेट पे कहीं पे लेके जाएं, तो उससे इनको थोड़ा अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो अगर इस सब के बाद देखा जाए तो इन्होंने करीब करीब 40 करोड़ का नेट प्रॉफिट रखा है अपना, जो कि एक बहुत अच्छा साइन है। पिछले क्वार्टर में करीब करीब 4400 करोड़ का नुकसान था, अभी इस बार 40 करोड़ का प्रॉफिट है।
वहीं अगर हम इसके जून क्वार्टर की प्रमोटर स्टेक होल्डर देखें तो केवल करीब 19 परसेंट का प्रमोटर के पास होल्डिंग है और उसमें उनके 61 स्टॉक परसेंटेज प्लेज्ड है। तो ये यहाँ पर थोड़ी दिक्कत है क्योंकि डेप्ट ज़्यादा है तो उसकी वजह से उनको फंड कर, कलेक्ट करने के लिए उनको अपने stocks को प्लेज करना पड़ा है। एफआई की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है पर डीआई की होल्डिंग स्टडी है और इंक्रीज हो रही है सत्रह परसेंट बारह परसेंट से बढ़कर करीब बाईस परसेंट हो गई है इस क्वार्टर में। तो ये एक अच्छी खबर है उसके लिए। और अदर्स आप और हम जैसे लोग या फिर सम बड़े इन्वेस्टर जिन्होंने लोअर लेवल पर खरीदा होगा इसको, वो पचपन परसेंट है उनका। तो काफी अच्छा होल्डिंग है बड़े लोगों का यहाँ पर। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब चलकर जरा हम इसकी वेबसाइट को देखते हैं, देखते हैं क्या क्या बिजनेस करते हैं ये लोग। तो अगर सबसे पहले हम देखें इनकी वेबसाइट पर तो इनकी सीएसआर एक्टिविटी भी बहुत अच्छी चलती है, जिसके चलते हुए ये लोग बच्चों को पढ़ाते हैं, बच्चों का एक्टिविटी कराते हैं और सारा काम करते हैं। ये largest power generator portfolio under developing private sector, तो प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ा प्राइवेट पोर्टफोलियो है पावर जनरेशन के लिए। और ग्रीन एनर्जी पे काफी इन्होंने स्पेंड किया है, अपना प्रोजेक्ट चला रहे हैं जिसके चलते हुए काफी अच्छा काम होगा। और ये हमने बताया बच्चों को पढ़ाने के लिए उनकी काफी अच्छी मुहिम चल रही है, जो कि बहुत अच्छा एक्टिविटी है उनकी तरफ से कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबल की रिस्पॉन्सिबिलिटी की दृष्टि से। तो अगर हम और चीज इनकी देखी जाए तो इसमें इनके पास में काफी अच्छे एक्टिविटी धीरूभाई अंबानी ने शुरू की थी पावर के सेक्टर में, जिसको अनिल आगे ले जा रहे हैं और काम कर रहे हैं उसके बेसिस पर। वाटर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी कर रहे हैं, सन एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी कर रहे हैं, विंड पावर से इनका प्रोजेक्ट चल रहा है एनर्जी करने के लिए, और जो स्टैंडर्ड कन्वेंशन एनर्जी प्रोड्यूस करने के एनर्जी है उनसे तो कर ही रहे हैं। तो इस सब के चलते हुए थोड़ा वाइड स्प्रेड पोर्टफोलियो है। तो अब हम जरा इसका स्टॉक का एनालिसिस करते हैं लॉन्ग टर्म का। अगर हम चार्ट देखें तो पिछले ढाई साल से ये स्टॉक थोड़ा डाउनवर्ड प्रेशर में है। अस्सी रुपए का स्टॉक एक रुपए तक चला आया था, तो थोड़ा सा दिक्कत है वहां पर। पर जिसने एक रुपए में खरीदा तो अब देखिए उसका एक लाख का चार लाख हो गया है। कितना अच्छा रिटर्न मिला है उनको। पर आपको पेशेंटली लॉन्ग टर्म वेल्थ जो है वो पेशेंटली क्रिएट होती है। आपको थोड़ा देखना है कि कहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना है। ऐसा नहीं कि आप हर जगह इन्वेस्ट करते रहें अपने पैसे। थोड़ा फंडामेंटल वैल्यूएशन देखनी है और थोड़ा टेक्निकल वैल्यूएशन देखना है। जब टेक्निकल ब्रेकआउट हो तभी खरीदना है। एक रुपए का हो सकता है कई साल तक एक रुपया ही पड़ा रहे या फिर पचास पैसा भी हो जाए। ऐसा कुछ नहीं है कि एक रुपए का शेयर अगर है तो वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो आपको सब चीज देख के तब इन्वेस्ट करना होता है। तो देखिए अब हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। अगर इसको देखा जाए तो ये जो फॉलिंग चैनल है, जब इसने इसको ब्रेकआउट देने की कोशिश की तभी इसने वॉल्यूम भी दिखाया था और तभी इसने यहाँ पर इसकी बार भी बड़ी बनने लगी थी। तो ये अच्छा साइन होता है स्टॉक का कि यहाँ से ब्रेकआउट होने की बात है। फिर कोविड के चलते हुए सब स्टॉक डाउन हो गए तो ये भी डाउन हुआ, एक रुपए के आसपास इसका लो बना और तब से इसने चार गुना रिटर्न दिखाया है। चार महीने में चार गुना रिटर्न, बहुत अच्छा रिटर्न दिखाया है इन्होंने।
अब हम कुछ स्टडीज करेंगे इसकी, जिसकी बेसिस पर आपको लगेगा कि हम कहां से इसको आगे ले जा सकते हैं और क्या इसकी संभावनाएं बन सकती हैं। तो अगर हम इसको थोड़ा जूम आउट करें आपको व्यू दिखाने के लिए, तो देखिए हम अभी यहाँ पे फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट बनाएंगे, जिसके चलते हुए आप देख सकते हैं कि आगे की क्या संभावनाएं हो सकती हैं इस स्टॉक में यहां से। तो जैसा आपको पता है, इसका हाई और लो अभी रिसेंट जो बना है वो पांच रुपए हाई है और एक रुपये लो है, जैसा हमने शुरू की स्क्रीन पे देखा था। तो यहां से अगर हम इसको इस लेवल से अगर हम इसको यहाँ पर चार्ट को बनाएं तो देखिए जो पहला इसका रेजिस्टेंस होना था जब ये ऊपर, अब यहाँ से ऊपर से नीचे आते हुए जो सपोर्ट बनना चाहिए उसको, वो यहाँ पर रहेगा करीब करीब तीन रुपए चालीस पैसे के आसपास। तो यहां से इसने काफी अच्छी डिमांड दिख रही है। देखिए आप टेक्निकल लेवल को समझिए, तभी आपको आगे स्टॉक का पता लगेगा कि आगे का मोमेंटम क्या हो सकता है, इसमें क्या नहीं हो सकता है। तो तीन रुपए तीस पैसे इसका बहुत अच्छा सपोर्ट होना था और वो इसने उसको मेंटेन किया। देखिए यहाँ पर क्या अच्छी डिमांड है, क्या अच्छी इंटेंसिटी है और वॉल्यूम भी काफी अच्छा है यहाँ पर इस रेंज में जो कंसोलिडेट कर रहा है। तो ये एक बहुत अच्छा लेवल रहेगा इसका तीन रुपए तीस पैसे के आसपास का, जो कि आपको अक्यूमुलेशन के लिए बहुत अच्छा जोन रहेगा, जो आप लॉन्ग टर्म के लिए अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं इसमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बेसिस पर। अब जरा आज के बाजार पर नजर देख ली जाए तो आज का बाजार पॉजिटिव मोमेंटम खुल रहा है, छत्तीस शेयर पॉजिटिव है और चौदह शेयर नेगेटिव है और स्टॉक करीब करीब पॉइंट सेवन निफ्टी जो है पॉइंट सेवन परसेंट अप है। वहीं पे अगर हम बात करें निफ्टी बैंक की तो निफ्टी बैंक में थोड़ा ज्यादा तेजी है, उसमें करीब एक परसेंट का अप मूवमेंट दिखाई दे रहा है। स्टील स्टॉक में थोड़ी तेजी है, इंक्लूडिंग सेल, जिसका हमने एक वीडियो डाला है आपका आपके लिए आज सुबह ही, आप किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं सेल, गेल और भेल में। आपको जो अच्छा लगे स्टॉक, हमने एक रेशो बनाया है, हमारे कुछ फीडबैक मांगा था तो उसको रेशो बनाकर हमने आपको बताया किस रेशो में आपको इन्वेस्ट करना है इन stocks में। अब अगर हम दूसरा पैरामीटर से स्टडी देखें इसकी, तो इसके काफी अलग-अलग एंगल से आप स्टडी कर सकते हैं। टाइम कम होने की वजह से हम तीन या चार पैरामीटर लेंगे, पर आपको जो अच्छा लगे आप उसके बेसिस पर इनको स्टडी कर सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या स्टॉक का हो रहा है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले सुपर ट्रेंड की, तो पिछले पंद्रह दिनों से बीस दिनों से सुपर ट्रेंड ने सेल सिग्नल दिया हुआ था, पर कल जो आज सॉरी आज जो इसने अप मूवमेंट जानी शुरू किया है उससे उसने बाय सिग्नल कन्वर्ट कर दिया। तो काफी अच्छा मोमेंटम है, आज पॉजिटिव ब्रेकआउट है, यहां से ऊपर जाने की संभावनाएं ज्यादा रहेंगी अब, क्योंकि सुपर ट्रेंड भी इसको बाय सिग्नल के जोन में बोल रहा है। वहीं पे एक और पैरामीटर होता है, कुछ लोग उसको यूज करते हैं, अगर आप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ज्यादातर लोग नहीं यूज करते हैं उसको।
इससे बहुत अच्छा इंडिकेशन पता लगता है हाई लो बैंड का। ब्रेकआउट सबसे पहले इससे पता लगता है। अब देखिए सुपर ट्रेंड ने तो आज आपको ब्रेकआउट दिखाया, पर हाई लो की जो बैंड है, हम बताते हैं पहले कैसे समझना होता है इसको। तो रेंज देखिए, रेंज एक्सपेंड हो रही है और स्टॉक उसके ऊपर है तो अच्छा मोमेंटम रहेगा। फिर थोड़ा नीचे आया, कंसोलिडेशन किया, अब यहाँ पर इसने रेंज स्टेबल हो गई है और जैसे ही इसके ब्रेकआउट देगा, जो कि कल इसने ब्रेकआउट दिया था, तो आज उसने मोमेंटम कंटिन्यू किया। तो ये एक अच्छा इंडिकेटर होता है हाई लो का। इसका बता रहा है कि अगर तीन साठ के आसपास ये ऊपर रहा तो बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाएगा। तो दो दिन के बाद में तीन साठ से चार रुपए के आसपास हो गया है। तो करीब करीब आप ये समझिए पंद्रह परसेंट का रिटर्न इसने दो दिन में दे दिया है, अगर आप सिंपल एक पैरामीटर को फॉलो करें। टेक्निकली बहुत सारे चार्ट होते हैं, हम लोग टेक्निकल वर्कशॉप कर रहे हैं। अगर आप हमारी वर्कशॉप में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज हमें कॉन्टेक्ट कीजिए, हम डिटेल आपको बता रहे हैं। Please consult financial adviser before investing in trading. हमारे कुछ दोस्तों ने हमसे टेक्निकल वर्कशॉप के लिए रिक्वेस्ट की थी, तो उसके लिए हमने एक वर्कशॉप अरेंज की है अगस्त पंद्रह या फिर अगस्त सोलह, आप दोनों में से कोई भी दिन चूज कर सकते हैं। दो बजे से तीन घंटे की वर्कशॉप रहेगी। इसका फीस है पांच हजार रुपया और इसके साथ में आपको हमारा वन वीक का इंट्राडे पेड सर्विस फ्री मिलेगा, जो कि आपको हम हैंड होल्ड कर कर आपको ट्रेडिंग करना सिखाएंगे निफ्टी फ्यूचर और बैंक निफ्टी फ्यूचर और ऑप्शन में। और जहां तक हमें उम्मीद है कि आप इस फीस से ज्यादा प्रॉफिट इस एक हफ्ते में कमा सकते हैं। तो आपको टेक्निकल वर्कशॉप मिलेगी और आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिलेगा ट्रेडिंग करने के लिए हमारे टीम के साथ में। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो please contact Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com और अपना इंटरेस्ट उसमें दिखा सकते हैं वहां पे उनको मेल डालकर। अब हम अगर दूसरे पैरामीटर से देखें दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हम आपका स्वागत करते हैं। यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो के साथ में लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन भी मिलेगी और जो भी पॉपुलर वीडियो है स्टॉक के एनालिसिस के बेसिस पर या फिर जो न्यूज में स्टॉक हैं जैसे फ्यूचर ग्रुप के stocks हैं या आलोक इंडस्ट्रीज के स्टॉक हैं, वो आपको यहाँ पर मिल सकते हैं आराम से। आपका कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज आप पूछिए, हम will more than happy to make a video for you. अगर पंद्रह मिनट का चार्ट देखा जाए तो आज का जो लेवल है, कल तो उसने सीधा अपर जर्नी दिखाई दी थी क्योंकि उसका ब्रेकआउट हुआ तो पंद्रह मिनट में ही उसने अपर सर्किट लगा दिया, पर आज बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, चार रुपए दस पैसे तक गया है, उसके बाद में ये चार रुपए के आसपास यहाँ पर कंसोलिडेट हो रहा है। तो अच्छा मोमेंटम है, अच्छा पॉजिटिव ब्रेकआउट है, कई पैरामीटर के बेसिस पर आगे जर्नी कंटिन्यू रह सकती है कुछ टाइम के लिए। अब आपको करना क्या होगा, ये क्वेश्चन होता है कि अच्छा ठीक है स्टॉक सेलेक्ट किया है, अब किस लेवल पर खरीदे इसको और कहां से हम इसको बाय करने की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो हमारी सलाह, आप इसको स्टैगर्ड मैनर में खरीदिए। सबसे पहला लेवल जो रहेगा तीन रुपए पिचासी पैसे का, यहाँ पर आप खरीदिए। दूसरा लेवल रहेगा तीन रुपए पचपन पैसे का, वहां पे खरीदिए। और तीसरा लेवल तीन रुपए पंद्रह पैसे का, तीन इक्वल क्वांटिटी में आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करके खरीदिए। I repeat in English, please buy first lot at three rupees eighty five paisa, second lot at three rupees fifty five paisa and third lot at three rupees fifty fifteen paisa.
Please always buy it in three staggered manner so that your average cost is maintained. I don't think you may get a 315, but if you get it, well and good. If not, your stock is already purchasing going higher. तो इसके चलते हुए काफी अच्छा आउटलुक रहेगा आगे के लिए। आप चाहें तो इसको खरीद सकते हैं। आपको अगर पोर्टफोलियो में रखना है अपने तो थोड़े टाइम के लिए रख सकते हैं। अब इसका टारगेट की बात करें, अगर हम टारगेट की बात करें तो जिसका पहला टारगेट हमारे हिसाब से बन के आएगा वो रहेगा करीब करीब तेरह रुपए पच्चीस पैसे के आसपास। तो ये target based on certain parameters, इसका टारगेट हम तेरह रुपए पच्चीस पैसे बता रहे हैं, जिसके बेसिस पर आगे ये एक अच्छा आउटलुक दिखाने की कोशिश करेगा। जब इसने चार रुपए पिचासी पैसे को तोड़ा अपना पिछला हाई, तो ये करीब करीब तेरह रुपए के आसपास जाने की कोशिश करेगा। तो ये अच्छा टारगेट है आपका। टाइम आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, हो सकता है थोड़ा नीचे जाए, पर इसका टारगेट तेरह रुपए आने की उम्मीद है तीन सालों के अंदर। तो मल्टी बैगर होगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप ले सकते हैं। आपका कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों तो हमें कमेंट बॉक्स में डालिए, will be more than happy to answer that. और जैसा हमने बताया, आप हमारे एसोसिएट भवनाधीर नंबर सेवन को कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं वर्कशॉप में। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन दबाइएगा। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूँ आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद।